इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं best ETF to invest in 2023। तो देखिए पहले अगर हम लोग कंपेयर कर लेते हैं इंडेक्स फंड और ETF और स्टॉक्स को, तो देखिए ETF के अंदर आपको बेटर क्या चीज़ मिलती है, आपको इसमें ट्रेडिंग के बेनिफिट्स भी मिलते हैं। कभी भी ETF को आप खरीद सकते हो, कभी भी आप बेच सकते हो at the time of the live market. और गाइस इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग भी पॉसिबल है, मार्जिन ट्रेडिंग भी अवेलेबल होती है, लिमिट बाय ऑर्डर्स भी आप लगा सकते हो, अपनी मन चाही प्राइस के ऊपर भी खरीद सकते हो। लेकिन गाइस वहीं पे मैं इंडेक्स म्यूचुअल फंड्स की बात करूं, ये चीज़ें अवेलेबल नहीं होती है। और देखिए टोटल अगर मैं कॉस्ट की बात करूं, ETF के अंदर compare to index mutual fund थोड़ी सी कॉस्ट यहाँ पे ज़्यादा आती है, क्योंकि जब आप ट्रेडिंग करते हो, बाय करते हो, सेल करते हो, तब भी आपको अपनी ब्रोकरेज फीस वगैरह और जो एसटीटी वगैरह होता है वो आपको पे करना पड़ता है। लेकिन गाइस अगर आप ETF को एक लॉन्ग टर्म पर्पस के हिसाब से खरीद रहे हो तो आपके लिए ये कॉस्ट बिल्कुल भी मैटर नहीं करने वाली है, आपको डेफिनेटली लॉन्ग टर्म में अच्छे बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। अब गाइस बात करते हैं कि टाइप ऑफ द ETF कितने होते हैं। तो देखिए वैसे तो बहुत सारे ETF होते हैं और आपको तीन पैरामीटर्स के ऊपर इसको चूज आउट करना पड़ता है। पहली चीज, आपको ऐसा ETF चूज करना है जिसके अंदर लिक्विडिटी अच्छी हो ताकि आप कभी भी बाय और सेल कर सको। इसके अलावा आपको लो एक्सपेंस रेशियो देखना पड़ता है, यानी कि उसके अंदर खरीदने का खर्चा कम आए, आप जो भी पैसा निवेश कर रहे हो उसका जो मैनेज करने का खर्चा है वो बिल्कुल कम आना चाहिए। इसके अलावा इस जो तीसरी चीज़ है वो है लो ट्रैकिंग एरर्स, यानी वो जिस भी इंडेक्स को या जिस भी सेक्टर को यहाँ पे ट्रैक कर रहा है तो उसके अंदर जो सेक्टर जितने रिटर्न यहाँ पे या फिर इंडेक्स जितने भी रिटर्न निकाल के देगा उतने ही रिटर्न ये ETF भी निकाल के देना चाहिए। अब देखिए गाइस इस वीडियो के अंदर हम लोग इंडेक्स फंड यानी Nifty 50, next 50, mid cap 150, international ETFs, gold ETF, sectorial based ETF और डेट ETF की यहाँ पे बात करने वाले हैं। देखिए गाइस अगर मैं निफ्टी 50 इंडेक्स की बात करूं तो पहले हमें लिक्विडिटी देखनी पड़ेगी, ट्रैकिंग एरर देखना पड़ेगा और एक्सपेंस रेशियो देखना पड़ेगा। तो इसके अकॉर्डिंग अगर आप देखोगे तो फर्स्ट नंबर पे हमेशा आता है निफ्टी बीस, जिसको हम लोग निप्पॉन इंडिया का ETF भी बोलते हैं, और सेकंड नंबर पे आता है एसबीआई का ETF निफ्टी 50, जिसको हम लोग सेट निफ्ट 50 बोलते हैं। तो देखिएगा गाइस अगर आप दोनों के अंदर देखेंगे तो एक्सपेंस रेशियो इसके अंदर जस्ट 0.05% का है, इसके अंदर जस्ट 0.07% का है और ट्रैकिंग एरर्स ऑलमोस्ट दोनों के अंदर सेम है। अगर गाइस यहाँ पे मैं रिटर्न की बात करूं, पिछले एक साल के अंदर 5.18% का इसने रिटर्न निकाल के दिया है, जो कि ऑलमोस्ट निफ्टी 50 के बराबर है। और अगर इसको आप मैक्सिमाइज भी करते हो तो आप देख सकते हो 134% से ज्यादा ग्रो कर चुका है, यानी कि ये काफी पुराना बेसिकली ETF है। इवन अगर इसके अंदर आप एसआईपी भी करते तो पिछले पांच सालों के अंदर आपका पैसा 40% से यहाँ पे ग्रो हो जाता। साथ में गाइस अगर मैं एएमसी कंपनी की बात करूँ तो निप्पॉन इंडिया इसको हैंडल करता है, तो निप्पॉन इंडिया, एसबीआई दोनों ही काफी अच्छी एएमसी है जिनके पास में हायर एयूएम साइज है। इसके अलावा गाइस निफ्टी 50 के अलावा अगर आप सिंपली सेंसेक्स यानी कि टॉप 30 कंपनी के अंदर केवल निवेश करना चाहते हो तो आप यूटीआई का सेंसेक्स यहाँ पे ETF पकड़ सकते हो, क्योंकि गाइस ज्यादातर ये देखा गया है कि सेंसेक्स का जो 30 कंपनीज होती है उसने यहाँ पे निफ्टी 50 को हमेशा बीट किया है इन द लॉन्ग टर्म। तो आप देख सकते हो एक साल के अंदर भी इसने ज्यादा रिटर्न यहाँ पे कमाल के दिए है और अगर आप इसको मैक्सिमाइज भी करोगे तो 149% से ये ग्रो हो चुका है। साथ में गाइस अगर इसकी मैं पीयर्स की भी बात करूं तो यहाँ पे एसबीआई या यूटीआई दोनों में से आप किसी को भी यहाँ पे जो है चूज आउट कर सकते हो। ट्रैकिंग एरर ऑलमोस्ट आपको सेम मिलेगा, एक्सपेंस रेशियो भी आपको ऑलमोस्ट सेम मिलने वाला है, बस लिक्विडिटी इसके अंदर मीडियम है और एसबीआई ETF सेंसेक्स के अंदर आपको हाई मिलने वाली है। इसके अलावा जो नेक्स्ट हमारा इंडाइसेस होना चाहिए वो नेक्स्ट 50 होना चाहिए, यानी कि 51 से लेकर 100 वाली कंपनीज। तो इसके अंदर गाइस अगर हम देखें हाई लिक्विडिटी और एक्सपेंस रेशियो और ट्रैकिंग एरर के साथ में, तो फर्स्ट नंबर पे यहाँ पे जूनियर बीज आता है, इसको अगेन यहाँ पे निप्पॉन इंडिया बेसिकली हैंडल करता है। और गाइस जो सेकंड नंबर पे अगर आप देखना चाहते हो तो गाइस सिंपली आप आईसीआईसीआई के प्रूडेंशियल को यहाँ पे निफ्टी 50 नेक्स्ट 50 को देख सकते हो, जिसका एक्सपेंस रेशियो बिल्कुल ही कम है, जस्ट 0.10% है और ट्रैकिंग एरर 0.08% है। रिटर्न्स की गाइस अगर मैं बात करूं तो पिछले एक साल के अंदर नेगेटिव रिटर्न है, क्योंकि अडानी के स्टॉक्स इसके अंदर गिरे हुए हैं, क्योंकि इक्यावन से लेकर 100 वाली कंपनीज होती है। लेकिन अगर आप मैक्सिमाइज या पिछले पांच सालों का रिटर्न देखेंगे तो काफी अच्छे रिटर्न इसने निकाल के दिए हैं। इसके अलावा जो अगला हमारा इंडाइसेस आना चाहिए वो आना चाहिए मिड कैप 150, जिसके अंदर 101 से लेकर 150 वाली कंपनीज होती है एनएसई के अंदर। तो देखिए इसके अंदर केवल तीन ETF यहाँ पे काम करते हैं और ऑब्वियसली बात है जिसके अंदर सबसे ज्यादा लिक्विडिटी हाई है वो निप्पॉन इंडिया का ETF Nifty mid cap 150 है। और गाइस इसका एक्सपेंस रेशियो है 0.21% और ट्रैकिंग एरर 0.11% है। और इसके अंदर गाइस अगर आप रिटर्न अगर मैं बात करूं तो एक साल के अंदर 6.47% का इसने रिटर्न निकाल के दिया है। पिछले पांच सालों के अंदर इसने 96% का रिटर्न निकाल के दिया है। और अगर आप एसआईपी भी करते हैं तो यहाँ पे आपका पैसा 46% ग्रो कर जाता है। अब गाइस इक्विटी में निवेश करने के बाद में आपको हमेशा एक गोल्ड ETF को यहाँ पे प्रेफर करना चाहिए, क्योंकि मार्केट जब भी गिरता है ये देखा गया है गोल्ड सिंपली उसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर देता है। तो इसके अंदर गाइस आप सिंपली निप्पॉन इंडिया का ETF गोल्ड बीस यहाँ पे चूज आउट कर सकते हैं। इवन इसके अगर आप, अ, पीयर्स में भी देखेंगे तो एसबीआई ETF गोल्ड भी यहाँ पे उसमें भी लिक्विडिटी यहाँ पे हाई है, तो किसी में भी आप पकड़ लो। एक्सपेंस रेशियो वाइज देखोगे तो एसबीआई को आप कंसीडर कर सकते हो और उसके अलावा आप निप्पॉन इंडिया को कंसीडर कर सकते हो। और दोनों का जो गोल्ड ETF है काफी कमाल का है। अगर मैं पिछले एक साल की रिटर्न्स की बात करूं 11% से ज्यादा रिटर्न कमा के दिया है, निफ्टी 50 को यहाँ पे डेफिनेटली बीट किया है। और पिछले पांच सालों में भी अगर आप देखोगे 74% से यहाँ पे गोल्ड का ETF बेसिकली ग्रो किया है। अगला गाइस जो हमारा ETF है वो है सिंपली निफ्टी बैंक के ऊपर, यानी गाइस ऐसा ETF जो सारी की सारी जो बैंकिंग सेक्टर की कंपनीज है उसके अंदर बेसिकली निवेश करता हो। तो इसके अंदर अगर आप लिक्विडिटी हाई के साथ में एक्सपेंस रेशियो ट्रैकिंग एरर देखेंगे तो अगेन फर्स्ट नंबर पे निप्पॉन इंडिया का ETF बैंक 20 आता है, जिसको हम लोग बैंक 20 भी बोलते हैं। और गाइस सेकंड नंबर पे निफ्टी 50 की तरह ही एसबीआई का ETF निफ्टी बैंक आता है। तो दोनों के अंदर आपको लिक्विडिटी हाई मिल जाने वाली है। एक्सपेंस रेशियो इसके अंदर 0.19% का है, इसके अंदर 0.20 का है और ट्रैकिंग एरर जस्ट 0.04% का है। रिटर्न्स की बात करूं गाइस पिछले एक साल के अंदर 9.88% से ये बेसिकली ग्रो हुआ है। पिछले पांच सालों के अंदर आप देखेंगे 63% से भी ज्यादा इसने ग्रोथ यहाँ पे दर्ज कराई है। इसके अलावा जो अगला हमारा सेक्टोरल ETF है वो है कंजम्पशन से रिलेटेड। ये अभी हाल फिलहाल नए ETF यहाँ पे लॉन्च हुए, काफी ज्यादा टाइम नहीं हुआ है और इसके अंदर आप कंसीडर कर सकते हैं आईसीआईसीआई का प्रूडेंशियल। लेकिन एक साल के अगर इसके आप रिटर्न देखेंगे तो 7.09% का है। ये उन स्टॉक के अंदर यहाँ पे निवेश करता है जो भी यहाँ पे कंजम्पशन रिलेटेड होती है, जो भी मतलब ऑलमोस्ट ब्रांडेड कंपनीज होती है जिनके प्रोडक्ट्स आप अपने रोजमर्रा जिंदगी के अंदर यूज करते हैं। लेकिन गाइस इसके अंदर जो लिक्विडिटी है वो मीडियम लिक्विडिटी है और ट्रैकिंग एरर इसके अंदर आपको 0.08% मिलने वाला है और एक्सपेंस रेशियो 0.20 का है। इसके अलावा जो अगला ETF है वो एक इंटरनेशनल ETF है। वैसे तो इंडिया के अंदर केवल दो ही इंटरनेशनल ETF है जो एक बेसिकली यहाँ पे जो है चाइना के स्टॉक मार्केट में निवेश करता है और एक यूएस के अंदर करता है। तो मैं आपको प्रेफर करूंगा यूएस के स्टॉक मार्केट में आपको पैसा लगाना चाहिए और इसके लिए आप सिंपली मोतीलाल ओसवाल नैस्डैक 100 को यहाँ पे चूज आउट कर सकते हैं। पिछले एक साल के अंदर नेगेटिव रहा है क्योंकि यूएस स्टॉक मार्केट इन्फ्लेशन के कारण डाउन रहा है, लेकिन पिछले पाँच साल का अगर आप रिटर्न निकाल के देखते हैं तो 97% से भी ज़्यादा इसने ग्रोथ दर्ज कराई है। एक्सपेंस रेशियो की बात करूं 0.858 का यहाँ पे एक्सपेंस रेशियो है। इसके अलावा इसके अंदर आपको ट्रैकिंग एरर देखिए मिलने वाला है। एग्जैक्ट जो नैस्डैक 100 निकाल के रिटर्न देता है वही नहीं मिलेगा क्योंकि आईएनआर टू यूएसडी का यहाँ पे फर्क मिल, मिल जाता है आपको। साथ में यहाँ पे इंडिया के अकॉर्डिंग जो ट्रेडिंग बेसिकली चलती है उसके अकॉर्डिंग ये परफॉर्म करता है। इसके अलावा जो अगला हमारा ETF है वो सिंपली यहाँ पे डेट मार्केट के अंदर बेसिकली परफॉर्म करता है और वो है निप्पॉन इंडिया का ETF long term gilt fund. अगर गाइस पिछले एक साल के रिटर्न की बात करूं कुछ खास रिटर्न देखने को नहीं मिलने वाले हैं, लेकिन अगर आप एक मैक्सिमाइज पीरियड आप लेके चलते हैं तो आप देख सकते हैं 16-17 के अंदर ये 10% से ग्रो हुआ था, 17 से 19 में 6% हुआ था, फिर 19 से 20 का काफी अच्छा पीरियड था, 20% से ग्रो हुआ था। तो गाइस कुछ पीरियड के अंदर ये ग्रो हो रहा है, कुछ के अंदर नहीं हो रहा है, लेकिन गाइस पिछले पांच सालों के अंदर डेफिनेटली इसने 38% से यहाँ पे एक डिसेंट ग्रोथ दर्ज करवाई है। इसके अलावा गाइस लास्ट एक और ETF है, लेकिन ये भी एक सेक्टोरल बेस्ड ETF है, सीपीएसई ETF। इसके अंदर सबसे ज्यादा पैसा लगा हुआ है और ये ETF उन कंपनियों के अंदर निवेश करता है जो सारी की सारी गवर्नमेंट रिलेटेड कंपनीज है। तो गाइस अगर इसके मैं पोर्टफोलियो में बात करूं आप देख सकते हैं एनटीपीसी हो गया, पावर ग्रिड हो गया, ओएनजीसी हो गया, मतलब गवर्नमेंट की सरकारी जितनी भी सेंट्रल गवर्नमेंट की कंपनीज है उन सभी के अंदर निवेश करता है। पिछले एक साल के अंदर अच्छे रिटर्न देखने को मिलेंगे क्योंकि सारी कंपनियों ने अच्छा परफॉर्म यहाँ पे किया है और इसके स्टॉक्स प्राइस भी यहाँ पे ग्रो किया है। लेकिन अगर आप एक लॉन्ग टर्म भी लेके चलते हो तो डेफिनेटली आपको अच्छे रिटर्न देखने को मिल सकते हैं, लेकिन कभी-कभी आपको ये नेगेटिव रिटर्न भी यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं ईयर। तो गाइस ये थे यहाँ पे बेस्ट ETF जो आप 2023 के अंदर कंसीडर कर सकते हो। शुरुआत आपको सिंपली निफ्टी 50, नेक्स्ट 50, मिड कैप 150 के साथ में करनी चाहिए। उसके बाद में आप इंटरनेशनल ETF के अंदर नैस्डैक के अंदर जा सकते हो और एक आपको एक गोल्ड ETF भी यहाँ पे चूज आउट करना चाहिए। सेक्टर की बात करूं तो बैंकिंग, पीएसयू, कंजम्पशन सेक्टर ये हमेशा यहाँ पे ग्रोथ के अंदर आपको दिखने वाले हैं, तो इनके अंदर आप पैसा लगा सकते हैं। और डेट ETF के अंदर आपको गिल्ट बॉन्ड्स जो ETFs होते हैं उनको यहाँ पे प्रेफर करना चाहिए। तो guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोगों की कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.